मैं इसलाम अपनाया था ना तो इसके पीछे एक एरिया पढ़ता है मैं वहाँ पर रहा हूँ तुम्हारे भाईने ना बहुत बुरे दिन निकाले तामदरो देखो आज अल्ला ने बहुत तरक्की दे दी मुझे इतनी तरक्की के हर जगा लोग मुझे पहिंचान दे तबी आपने बड़े का गोश्ट खाया क्या ना में छोटे का खाता हो ना बड़े का खाता हो आपको बता दू इसलाम में जो है ना खाने को लेकर कोई शर्त नहीं ह कोई वेजेटेर्न होगा ना तो भी चलेगा जो गलत है हो नहीं खाना है जो सही है जाज है वो खाना है जब मैंने इसलाम अनम अपना है था तो कोई seriously था मैं अन्व सुठार्भान है यहां उरहा हूँ यहीं आपक्स बारने श्र जगा अने zij श्वाना है इसलाम वालेक्य कि गए और शाम तक घर आ गए बट पहली बार हम लोग जा रहे हैं कहीं पर स्टे भी करेंगे और घूमेंगे और लेट नाइट तक घूम के फिर बाद में आपको लोग को सारा विलोग भी बताएंगे कि हम कहां कहां गए थे और बहुत जादा है एक्साइटमेंट भी लग रही है क्योंके नौ साल के बाद पहली बार यह घुमाने की रादे से और एक दिल रुखने वाले भी है लेकर जा रहे हैं तो देख लो अपने बती जे को पोते को यह भी देखने के लिए बेचेन हो रहा है मैं अपनी कार तक पहुचा हूँ आइम पर हम यहां तक कैसा है यह तो बताए नहीं ने मैं बता देती हूँ मेरी वाइस आप तक है जो हम नहीं बना पाए शोरे एक्षली बेबी हाथ में था बैक भी हाथ में दी और कैमरा निकाल नहीं पाए हम लोग यहां तक ऑटो से आने के बाद यहां पर वेट किये यह जारे ही पैठे ने अर यह सब्सक्री नहीं जाला का बेतने के लिए इसन हमारे में ऐने से हने चेंजज ल्हां अले आगे मेन हमारी बॉर्णिंग अच्छी हो गई प्लस हम लोग गूमने चाह रहें और इजान का साथ है ओ माशाल्ला ये तो वो गया किसे न्याबत मिल जाती है नाने की और पुश्पुश बोलते हैं बहुत सारी कहावत इसमें है वैसा हो गया इजार कहा जा लेओ आगे किसाथ है मारे चोटे भाई है थोड़ा आवाज नीतालो सालम आलेकूं परकात हुआ इनको शायद पता है के हम एक नीव मुस्लिम है पहलाने आया हो और अच्छे से खाना ये कहलाएंगे हम लोग कर अप्गात कानी में क्यां वहा चलो तॉमारी बाभी इंतदार करी इ अब जो अब आपको बता दू और वैसे भी इसलाम में जो है ना को लेकर कोई शर्थ नहीं है कोई वेजटेरन होगा ना तो भी चलेगा तो हम न्यू मुस्ली में आप जानते ही है तो खैने को ये कोई शर्थ नहीं है बस ये का गलत नहीं खाना है झो घलत है वो नहीं खाना है जो सही है जायीज है वो काथ हखाना है हलाल फूर काना है थेक हैं करें चलीए कंटीन रखते है भूप जाधा लगिया है है हम 2 अधार थोड़ी पर ट्राफिक है थोड़ी पोड़ना था थाइम है फिर भी क्यों टीक है जिसे थेसे हम आरे निकल ही रहे है आप आप और ये इजान भी सो चुका गए चलिए मिलते हैं आगे थके वे इंसान हाँ से हारे हो ये तुम गुमाने लेकर मिखले थे ये दिखो उनको असुआ से गाड़ी चला चला के थक गए कुछ समझ में लिया है ना खाना अच्छे से खापाए ना कुछ आगे होटल नाइट स्टे करने के लिए अब देखते हैं चेक इन कर रहे हैं अब भाइजान पुका शुटी के सब देली हुआ है और रिचाएंगे बाइग कर रहे हैं तो अब ही मैं उटा हूँ और रेडियो होने के लिए जा रहा हूँ इस वक्त हूँ मैं अंधिरी तो अंधिरी का थोड़ा नाजारा भी दिखा दो आपको देख सकते हैं अब यह हम दे लिए है तो फाइनली हम लोग रेडी हो चुके और निकल रहे हैं यहां से चेक आउट ले रहे हैं चलो मिलते हैं आगे फाइनली मैं चपल पैनना भूल गयता है चपल पैन लेता हूँ यस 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 यह यहां से चेक आउट कर लिया है और पाओँ को देखो आप तीनों भी रेडी हैं चलो मुट पैन यह प्रमाद भाइव पैन लोग ने बहुत प्लिए और लुट हम आगे का अपल भाइव ए दाया ब्लिए काफी पढ़ी आ रहा है यारका experience और अच्छा time गया हम लोगों का बटू क्या कर रहा देगो चाला चाला चलो भाई लाभीज लिफ्त के बजे ले रहा है ओ लिफ्त रूपी यार गेड़ बंद करने का close the door जब पहली बार मैंने मेरा फर्स टाइम जब मैं इसलाम अपनाया था ना तो इसके पीछे यह एक एरिया पढ़ता है मैं वहां पर रहा हूँ तुमारे भाईने ना बहुत बुरे दिन निकाने समझेरो आज आज अल्ला ने बहुत तरक्की देदी मुझे इतनी तरक्की के हर जगा लोग मुझे पहिचामते है चलते हैं चलते हैं तो एक बत था मैं इसी के पीछे में रह रहा था और लगब लगब में चार से पात साल रहा हूँ काफी अच्छा एक्सपिरिंस रहा है तो यापर रोड पे भी गुजारी थी मैंने कभी सोचा नहीं था कि यह हो अच्छल में में रात गुजारूना तो चली अलम्दुल्ला आगे मिलेंगे बात होगे आप लोगों से मिलते रहिए बात करते रहिए मैं हूँ बीटू के साथ देखो अच्छल में तो यही वह रिल्लिय स्टेशन है जहांपर मैं कई दिनों तक रहा यहां पर सोता था आप लोग जानती है जब इसलाम अपनाय था जब मैंने इसलाम अपनाय था तो कोई पैक सपोर्ट था नहीं मेरा तो मैं यहां पर सोया हो रहा हूँ यही वो जगह है अंधिरी स्टेशन का नाम है अंधिरी तो काफी कुछ याद है जुड़ी हुई है मेरी यहां बर और तुम्हारी भावी को अभी बेंडरा में है और बेंडरा में जो भीड आपको देखने मिलेगी ना अब यकिन नहीं मानोंगे दिखा देता आपको क्या भीड है जबर दस्त यह देखो ट्राफिक तो यहां से जो हमारा घर है वो देड़ गंटे की दूरी पर है ज्यादा दूर नहीं है अगर हम लोग हाईवे से आते तो देड़ गंटा है और लोकल ट्रेंस आएंगे तो बहुत से वह 40-45 मिड़ बाम रॉक टश हो जाते हैं अपर अभी कुछ शॉपिंग तो हो नहीं प आख है कार पार करोगे सिदा गाड़ी उठादेंगे ऊदा और ही कि एकवालाई साबी था ठीक्तब चलो है इस चलोवेच्वेच्टे थियं क्या कर रहा है बाबफ़ मेरी मेर्य कर मेच्छा आ है मंसा थाय थाल्य इस शाय vandaag हरे है एल्डी इस भू है काम करते हैं आपकिवस द कितने का है? 120 का है, वो कम करके लगा जा रहा है, यह अभी इजान के लिया जा रहा है, बट इजान के काम कब आएगा पता नहीं, इजान, अब वो क्या ले रहे हैं?